जब भी घर में सवर सेविल कराया जाता है पानी की कमी को पूरा करने के लिए तो वहाँ पर क्या-क्या खर्चा आता है और क्या-क्या चीजे होती है इस वीडियो में मैं आपसे सेयर करने जा रहा हूँ यह हमारा यहाँ पर समय सेविल लगा है क्या प्रोसेस होई, किस तरीके का पानी आया, कितना खर्चा हुआ, किस किस चीज पर इस वीडियो में आपको पता चल जाएगा तो यहाँ पर यह वोरिंग स्टार्ट हो चुका है और करीब 1.500 फिट के नीचे तक यह वोरिंग होगा और यह एक घरेलू बोरिंग है, यानि कि घर के लिए, तो यहाँ पर जो खर्चा आया है, वो भी मैं आपको बताऊँगा और यहाँ पर यह बोरिंग का प्रोसेस आधात कंप्लीट हो चुका है अब क्या है, बोरिंग 1.500 फिट के नीचे तक हो चुका है और जो अंदर मोटी मोटी पाइपे जाती है, वो निकालने की प्रोसेस हो रही है क्योंकि जो लेवर होती है, वो अपनी पाइप डालती है तो यह वो प्रोसेस है, अब यह दो या तीन और बची हुई है जिसको यह लोग निकाल लेंगे और इस तरीके से यह निकल जाएगी यहाँ पर अब जो मसीन आई है समर सेविल के लिए वो डालने की प्रोसेस है और यह वाली पाइप उसमें इस्तमाल की जाएगी अगर आप लेंगे यानि आपके एरिये में जो भी चीजे फेमस चल रही होंगी जो भी समर सेविल पंप वाली कंपनी तो करीब 3500 रुपे से लेके 45-5000 रुपे में यह मसीन आती है और इसके अलावा जितनी पाइप लगती है और खर्चे लगते हैं वो अलग से लगते हैं अलग से मेटेरियल आता है यह जो मसीन होती है और इसके साथ एक तरह का स्टेबलाइजर यानि स्टार्टर भी आता है मुविया आपको दिखाऊँगा तो यह करीब इतने क्याते है अगर आप कंपनी का लेंगे किसी ब्रैंडेट कंपनी में जाएंगे तो करीब 8,000 से लेके 12,000 रुपे तक इसी मसीन का आपको खर्चा करना पड़ेगा जैसे कि बहुत सारी फेमस कंपनी है उनकी मसीनों के लिए तो अपनी इच्छा अनुसार आप मसीन ले सकते हैं तो अपनी जाएंगे तो सबी लोग 5,000 तक की मसीन अधिकतर रिकमेंट करते हैं लगाते हैं तो यह मसीन है और यहां पर यह लास्ट पाइप निकल रही है लेकिन आज मसीन नहीं लगाएंगे किसी साम हो चुकी है और मसीन को चोरी होने का डर भी रहता है इसलिए सुबह आके मसीन को लगाएंगे और मसीन लगाने के साथ ही उसको सीमेंट और इंट से अच्छी तरह से चिनवा देंगे ताकि उसे चोरी होने का डर ना रहे तो ये पाइप आ चुकी है, सुबह हो चुकी है वो भी लगाई जाती है ताकि मसीन को नीचे लटकाया जा सके इस बोर बेल में तो यहाँ पर यह मसीन है दो पार्ट्स में यह मसीन आती है और इसको यहाँ पर जॉइंट करना है जॉइंट करके पेच लगे होते हैं जॉइंट हो जाएगा और फिर इसमें जो पाइप वो देख रहे हैं आप वाइट कलर की वो पाइप को जोड़ा जाएगा पाइप को जोड़ने के लिए चूड़िया होती है और धीरे धीरे नीचे छोड़ते जाते हैं और चूड़िया जोड़ते जाते हैं तो एक तरह से इस मसीन को नीचे लटकाने के लिए एक लोहे की रस्ती साथ में आती है और साथ ही साथ इसमें जो तार लगा हुआ है वो यानि दो चीज नीचे जाती हैं जिससे ये मसीन लटकती है तो यहाँ पर ये इसको जॉइंट कर चुके हैं और मैं आपको बताओं कि जो इसको गाड़ने का जो खर्चा आता है वो करीब 8-10,000 रुपे गाड़ने वाले लोग लेते हैं यानि पूरा बोर्वेल करेंगे इसको पूरा कम्प्लीट करके जाएंगे तो यहाँ पर ये खर्चा है कम से कम हर एरिये के अलग अलग खर्चे होते हैं तो आप अपने एरिये में जो भी खर्चे चल लाओ उसे पता कर लिजे यह देखिए यहाँ पर मसीन से इसको जोड़ दिया गया है अच्छी तरह से चूड़ी होती है और ये पाइप इसके साथ लटका रहता है इसी मसीन से पानी नीचे से उठके आता है और इस पाइप के द्वारा उपर आपको पानी निकलता हुआ दिखाई देगा तो यहाँ पर ये धिरे धिरे नीचे लटकाते जाएंगे एक रसी है लोहे की और एक तार है नीचे लटकाते जाएंगे और उपर से पाइप को जोड़ते जाएंगे तो इस तरीके से इसको जोड़ते जाएंगे चूड़ियों पर है यह तार और नीचे लटकाते जाएंगे यहाँ पर जो हमारा खर्चा हुआ है वो 18,000 रुपे है मसीन को लेकर और सारी चीजों को लेकर 18,000 रुपे हमने हमने जो मिस्त्री है उसको ये 18,000 रुपे दे दिये हम कुछ भी नहीं लेकर है पाइप मसीन सारी चीजों वही लेकर है और हमारी जान पेचान का है इसलिए कोई भी हमें दिक्कत है नहीं सबी चीजे हमने परक लिए ह सहィ हैं यहां पर आप मोटर को स्टार्ट किया जाएगा और देखते हैं पानी किस तरहे यह स्टार्टर है जो की मसीन के साथ ही आता है और उसी प्राइज में पड़ता है चाहे आप राइंडे ya अन्राइडे लोंगे सब के साथ मस्री वही कंपनी देती है तो यहाँ पर यह पानी आ चुका है और सुरू में थोड़ा सा मटमेला पानी आया है लेकिन फिर साफ हो गया है तो जगे के हिसाब से कभी-कभी देड़ तक मटमेला पानी आता है और फिर साफ होता है यहां पर जैसी मचमेला पानी आया उसके बाद ही साफ हो गया लेकिन शुरुआत में आपको 10-15 मिनट आदे गंटे तक इसको चलाना है और जब तक आपकी मरजी हो और शुरू का पानी नहीं पीना है कोशिश करिए कि आदे गंटे चल जाए उसके बाद पानी पीए तो यहा पर चलते ही साफ आगे अभी देखिए यह फिर से गंदा आ गया है तो इस तरह से इसकी पूरी जो अभी तक कंप्लीट कॉस्टिंग आई है वह 18,000 रुपे आई है इसके बाद जब आप घर में पाइप बिचाएंगे और चीज करेंगे तो उसके खर्ची करीब तरी अठा पटास गज या सोगज का मकान है और पूरी तरह से प्लंबिंग का काम करवाएंगे पाइप सिटिंग का काम करवाएंगे तो तरी 18,000 और लग जाएगा छोड़ दो छोड़ दो